नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 25 फरवरी गुरुवार सुबह सवा आठ बजे जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। राजस्थान हाईकोर्ट में बुधवार को रॉबर्ट वाड्रा से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले की सुनवाई होनी थी, लेकिन न्यायाधीश मनोज कुमार गर्ग की अदालत ने सुनवाई से इनकार कर दिया। इस वजह से ईडी की हिरासत में लेकर पूछताछ करने के प्रार्थना पत्र पर सुनवाई नहीं हो पाई। इस मामले में हाईकोर्ट ने वाड्रा की गिरफ्तारी पर अग्रिम आदेश तक रोक लगा रखी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विधानसभा में वर्ष 2021-22 के लिए बजट भाषण शुरू कर दिया। गहलोत ने बीकानेर के लिए भी कई घोषणाएं शुरू की है। अब तक की घोषणाओं में बीकानेर में आयुर्वेद महाविद्यालय खोलने की घोषणा की है। इसमें योग और नेचुरोपैथी का अध्ययन भी होगा। बीकानेर में ये पहला आयुर्वेद महाविद्यालय होगा। फिलहाल कोई निजी आयुर्वेद महाविद्यालय भी बीकानेर में नहीं है। ऐसे में बीकानेर के लिए बड़ी सौगात मिली है। इसके साथ ही बीकानेर में डेयरी महाविद्यालय भी स्थापित होगा। जोधपुर पाली रोड स्थित झालामंड में एक हैंडीक्राफ्ट फैक्ट्री में बुधवार को भीषण आग लग गई। हादसे में कोई हताहत नहीं हुआ है, लेकिन आग से गोदाम में रखे लाखों रुपयों की कीमत की लकड़ियां जल गई। करीब 11 दमकलें मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया गया। आग बुझाने में करीब पांच घंटे लग गए। बीकानेर जिला कलेक्टर नमित मेहता ने कहा कि सोलर प्रोजेक्ट से जुड़ी कंपनियां स्थानीय युवाओं को रोजगार से जोड़ने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करवाए। मेहता ने बुधवार को कलेक्टर सभा कक्ष में सोलर पावर प्रोजेक्ट से जुड़े कार्यकारी एजेंसियों के पदाधिकारियों के साथ आयोजित बैठक में ये बात कही। मेहता ने कहा कि जिले के जिन क्षेत्रों में सोलर प्लांट लगाए जा रहे हैं, वहां स्थानीय लोगों से बेहतर तालमेल रखा जाए तथा कंपनियों द्वारा जो भी कार्य किए जाते हैं वे सब नियमानुसार परमिशन लेने के बाद ही किए जाएं। इस कार्य में स्थानीय अधिकारियों के साथ भी तालमेल रखें। बहुचर्चित भंवरी देवी अपहरण व हत्या मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जोधपुर की ट्रायल कोर्ट को रोजाना सुनवाई कर 12 अप्रैल तक सभी मुलजिमों के बयान पूरे कर रिपोर्ट पेश करने का आदेश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश एक आरोपी परसराम बिश्नोई की जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान दिया। बीकानेर में कोरोना ने फिर से दस्तक दे दी है। बीकानेर ही नहीं, देश के कई राज्यों में कोरोना का रिटर्न शुरू हो गया है। बीकानेर पिछले कई दिनों से कोरोना को मात देता आ रहा है, लेकिन बुधवार को फिर से बीकानेर में पांच कोरोना पॉजिटिव केस सामने आए हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बुधवार को अपने कार्यकाल का तीसरा बजट विधानसभा में पेश किया। इस बजट पर जोधपुर शहर के राजनेता, संस्था, संगठनों और अन्य लोगों ने मिश्रित प्रतिक्रियाएं व्यक्त की है। कांग्रेस ने जहां इस बजट को विकासोन्मुखी बताया, तो भाजपा ने कहा कि ये सिर्फ थोथी घोषणाएं हैं। बीकानेर नगर निगम की ओर से कई सफाई कर्मचारियों से सफाई के इतर अन्य कार्य लेने और कार्यवाहक स्वच्छता प्रभारी बनाए जाने पर स्वायत्त शासन विभाग ने सख्ती दिखाई है। निगम की ओर से नौ सफाई कर्मचारियों को कार्यवाहक स्वच्छता प्रभारी लगाए जाने के आदेश को अवैधानिक बताने के डीएलबी के 28 दिसंबर के आदेश के बाद भी उसकी पालना नहीं होने पर अब डीएलबी ने सख्ती दिखाई है।
बकाया नगरीय विकास कर जमा कराने का नोटिस के बावजूद जमा नहीं कराने पर जोधपुर नगर निगम उत्तर में एक बिल्डिंग को सीज करने की कार्रवाई की गई है। नगर निगम आयुक्त रोहिताश तोमर ने बताया कि मोती चौक स्थित अली राइस बिल्डिंग फातिमा जेब का करीब एक लाख सत्ताईस हजार सात सौ सत्तानवे रुपए का नगरीय विकास कर बकाया था। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री एवं सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत बुधवार को दोपहर जोधपुर पहुंचे। यहां पहुंचने पर एयरपोर्ट पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। इसके बाद मंत्री शेखावत सीधे बुचलका व खेतासर के लिए रवाना हो गए। आगामी स्वच्छता सर्वेक्षण को लेकर आमजन में जागरूकता लाने के उद्देश्य से नगर निगम की ओर से लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में बुधवार को स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के तहत नगर निगम उत्तर व दक्षिण की ओर से अलग अलग स्थानों से जागरूकता रैलियां निकाली गई। Joint forum of trade union and association के आह्वान पर बुधवार को देश भर में बीमा कर्मियों ने दो घंटे के लिए कार्य का बहिष्कार कर हड़ताल की। यूनियन के प्रदेश संयुक्त सचिव राजेंद्र भूतड़ा ने बताया कि the New India Insurance Company के यूनियन संबंधित सभी अधिकारी एवं कर्मचारियों ने हड़ताल में भाग लिया। विश्व जादू दिवस पर प्रतापनगर स्थित जादू भवन में एक गोष्ठी का आयोजन किया गया। भारतीय जादू कला अकेडमी के अध्यक्ष जादूगर गोपाल की अध्यक्षता में आयोजित इस विचार गोष्ठी में मारवाड़ के अनेक जादूगरों ने भाग लिया। इस मौके पर विश्व प्रसिद्ध जादूगर स्वर्गीय पीसी सरकार को पुष्पांजलि अर्पित कर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के क्षेत्रीय केंद्र एवं पुलिस कमिश्नरेट जोधपुर संयुक्त कार्य योजना 2021 पर एक साथ कार्य करेंगे। इसके लिए पुलिस लाइन स्थित पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में शिक्षा मार्गदर्शन कार्यशाला आयोजित की गई। जोधपुर शहर के त्रिपोलिया बाजार में फुटपाथ पर सामान रखने वालों के खिलाफ नगर निगम उत्तर की ओर से कार्रवाई की गई। इससे व्यापारियों में हड़कंप मच गया और आनन फानन में व्यापारियों ने अपना सामान समेटा। हालांकि इस कार्रवाई के दौरान नगर निगम अतिक्रमण टीम में दुकानों के बाहर रखे कोई सामान को जब्त नहीं किया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।